सिंह की मृत्यु ने बॉलीवुड में काफी कुछ बदल कर रख दिया है। उनके केस को लेकर तमाम मीडिया चैनल्स और सोशल मीडिया ने जस्टिस की डिमांड की। एक साथ पूरा देश सुशांत के लिए खड़ा दिखा। इसमें कुछ मीडिया हाउसेस ऐसे थे जो लगातार आज भी इस केस में न्याय की मांग पर डटे हुए हैं। इन सब के बीच बॉलीवुड पर भी जमकर निशाना साधा गया। एक तरफ जहां इन पर नेपोटिज्म को लेकर आरोप लगते रहे, वहीं ड्रग्स को लेकर भी बॉलीवुड के कई कलाकारों पर सवाल उठे। अब इतने दिनों से बॉलीवुड को लेकर जो कुछ भी किया जा रहा था उसके खिलाफ अब बॉलीवुड एकजुट हो गई है। उन तमाम मीडिया हाउसेस और सोशल मीडिया पर वीडियो अपलोड करने वाले लोगों के ऊपर कार्यवाही का मन बना चुकी है। सुशांत की मौत के बाद से ही कई ऐसी बॉलीवुड की फिल्में थी जिनका बॉयकॉट किया जाना शुरू हो गया था और ये बॉयकॉट कामयाब भी रहे, जिसका ताजा उदाहरण थी फिल्म सड़क टू। लेकिन अब पूरा बॉलीवुड करारा जवाब देने के लिए एक साथ आ चुका है। सिंटा और आईएफटीपीसी जैसी संस्थाओं समेत कई प्रोडक्शन हाउस का ऐसा मानना है कि सुशांत सिंह राजपूत के कवरेज के दौरान बॉलीवुड को गलत नामों से बुलाया गया, जैसे डर्ट, फिल्थ, ड्रगीज। इसके अलावा इन खबरों में बॉलीवुड के बारे में बताते हुए कुछ आपत्तिजनक वाक्यों का भी इस्तेमाल किया गया है, जैसे it is Bollywood where the dirt needs to be cleaned, this is the dirtiest industry in the country और cocaine and LSD drenched Bollywood. अब इस पूरी इंडस्ट्री ने इन मीडिया चैनल्स के खिलाफ कमर कस ली है। जो सबसे मेन दो मीडिया चैनल्स हैं जिनके खिलाफ ये याचिका में एक्शन लेने की बात कही गई है, वो है Republic TV और टाइम्स नाउ. इन दोनों टीवी के Arnab Goswami, प्रदीप भंडारी, राहुल शिवशंकर और नाविका कुमार का जिक्र इस याचिका में किया गया है। इसके अलावा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे यूट्यूब, फेसबुक, Twitter आदि पर भी जहां-जहां बॉलीवुड को लेकर कुछ गलत बोला गया है उनके खिलाफ भी कार्यवाही होगी। इस याचिका में बताया गया है कि ये न्यूज चैनल्स बॉलीवुड के खिलाफ मीडिया ट्रायल्स करते हैं, उनकी प्राइवेसी में इंटरफेयर करते हैं। इस याचिका को दायर करने में Shahrukh khan, Salman khan, अजय देवगन, आमिर खान, इन सब की कंपनीज शामिल हैं। कुछ चुनिंदा प्रोडक्शन हाउस हम आपको बताते हैं जिन्होंने मिलकर इस याचिका पर कार्यवाही की मांग की है। Aamir Khan productions, Adlab films, Ajay Devgn films, Anil Kapoor films, Arbaaz Khan productions, Ashutosh Gowariker productions, Yash Raj films, Dharma production, Salman Khan ventures, Sohail Khan production, Rohit Shetty pictures, red chillies, Vishal Bhardwaj film, Kabir Khan films. ये लिस्ट बहुत लंबी है। कुल मिलाकर 38 प्रोडक्शन हाउसेस हैं। इससे पहले एक बार और बॉलीवुड एकजुट दिखा था जब संजय दत्त को टाडा के तहत गिरफ्तार किया गया था। उस वक्त पूरा बॉलीवुड एक साथ हाथों में तख्तियां लेकर संजय दत्त को सपोर्ट करने के लिए सड़कों पर उतर आए थे। दूसरी तरफ राम गोपाल वर्मा ने भी एक ट्वीट करते हुए बताया है कि अब बहुत देर हो चुकी है, ये मामला ठंडा हो गया है। ये अब ऐसा कुछ है जैसे सब बच्चे इकट्ठा होकर हेडमास्टर के पास जाते हैं और कहते हैं सर हमें अर्नब ने मारा। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि मीडिया हाउसेस इसके खिलाफ क्या एक्शन लेती है या मीडिया हाउस पर क्या एक्शन लिया जाएगा और ऑडियंस यानी जनता का क्या रिएक्शन होता है।
इसी तरह की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।